ॐ नमः सिद्धेभ्यः। नमो जिणाणम सभी को सादर श्रद्धात्म वंदन। आज भाद्रपद शुक्ल अष्टमी का पावन दिवस और शाश्वत पर्व का दिवस भी है। साथ ही साथ दस लक्षण महापर्व का भी आज उत्तम सत्य धर्म का दिवस है। और आज ही के दिन श्री पुष्पदंत भगवान यानी सुविधिनाथ भगवान का मोक्ष कल्याणक दिवस भी है। इसी प्रकार आज का यह मंगल महोत्सव के दिन प्रतिदिन प्रसारित होने वाले सोनगढ़ के संदेश में से आज हमारे समक्ष जो संदेश प्रस्तुत हुआ है, आइए हम उसका पाठ करते हैं। यह संदेश श्री कार्तिकेय स्वामी द्वारा लिखित श्री कार्तिकेय अनुप्रेक्षा ग्रंथ के आधार से लिया गया है। संदेश कुछ इस प्रकार है। उत्तम सत्य धर्म। जो मुनि जिन श्रुत अनुकूल ही वचन कहे और उसमें जो आचार आदि कहे, वह स्वयं पालन करने में असमर्थ होते हुए भी अन्य प्रकार से ना कहे, व्यवहार से भी असत्य ना कहे, वह मुनि सत्यवादी है, वही उत्तम सत्य धर्म होता है। तो देखिए, दस लक्षण महापर्व के ये जो दस दिन है, आगम में अलग अलग क्रम से इसका उल्लेख किया गया है। तत्वार्थ सूत्र जी ग्रंथ के सूत्र के आधार से देखा जाए तो इसमें कषायों की अपेक्षा से जो चौथा दिन है, चतुर्थ दिन, वह उत्तम शौच धर्म का है, क्योंकि पवित्रता, लोभ कषाय के अभाव में पवित्रता होती है। लेकिन कहीं-कहीं कुछ विद्वानों के द्वारा उत्तम सत्य को पहले लिया गया है, तो कोई सा भी दिन पहले लें, सोच पहले लें या सत्य पहले दें, आत्मा में ये दसों दिन, दसों लक्षण एक साथ ही प्रकट होते हैं, उसमें कोई क्रम नहीं होता, क्रम अक्रम नहीं होता है। तो आज हम सोनगढ़ से जो आज सत्य धर्म पर प्रकाशित हुआ है, तो हम इसके ऊपर विचार करते हैं कि इस पे महामुनिराज क्या कह रहे हैं, किसकी बात चल रही है यहाँ? महामुनिराजों की, क्योंकि उत्तम सत्य धर्म को प्रकट करने वाले महामुनिराज हैं। तो ऐसे महामुनिराज जिन सूत्र के अनुकूल वचन ही कहते हैं, यानी जो महामुनिराजों के सर्वज्ञ के वचन हैं वो पूर्वापर दोष रहित हैं। कैसे वचन है? पूर्वापर दोष रहित, यानी किसी के द्वारा उन वचनों का उल्लंघन नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि वह सर्वज्ञ देव द्वारा परिणित है। और सर्वज्ञ देव किसे कहते हैं? जो वीतरागी सर्वज्ञ हितोपदेशी हैं, जो तीनों लोकों तीनों कालों को एक साथ युगपद समस्त द्रव्य गुण पर्याय के साथ जानते हैं।
उन्हें सर्वज्ञ कहते हैं। तो ऐसे सर्वज्ञ देव, वीतरागी देव, हितोपदेशी देव के द्वारा कहे गए वचन पूर्वापर दोष रहित है। पूर्वापर यानी पर अपर सभी गुरुओं के द्वारा कि उनका किन्हीं के भी द्वारा उल्लंघन नहीं किया जा सकता, किसी भी वादी प्रतिवादी के द्वारा उल्लंघन नहीं किया जा सकता, ऐसे हैं जिन वचन। तो ऐसे जिन वचन सत्यार्थ हैं। तो यहाँ पे कहा कि जिन सूत्र जिन सूत्र अनुकूल ही वचन कहें, जैसा आगम में लिखा है उसके अनुकूल ही वचन कहें। और उसमें जो आचार आदि कहे हैं, यानी चरणानुयोग की भी जो बात कही है, वह स्वयं पालन करने में असमर्थ होते भी भी अन्य प्रकार से ना कहें। यहाँ पे क्या बात आ रही है विशेष रूप से कि जैसे आगम में जो चरणानुयोग की बात कही है कि गृहस्थों का और मुनियों का आचरण कैसा होना चाहिए, ऐसे आचरण की प्रधानता को लिए चरणानुयोग होता है। तो जो चरणानुयोग में जो आचरण कहा है उस रूप यदि कोई मुनिराज आचरण ना करे तो इसका यह अर्थ नहीं कि वो अपने वचनों में उसको मैनिपुलेट करके बोले, यानी अपने सुविधा के अनुसार उन वचनों को कहे, ऐसा भी असत्य वचन कहलाता है। जो सत्य वचन के धारी महामुनिराज होते हैं वो भले ही स्वयं क्रिया करे या ना करे, लेकिन जो आगम में लिखा है एज it is जिन सूत्र को वैसा का वैसा ही प्रतिपादित करे, वैसा ही कहे, तो वो सत्य वचन कहलाता है। फिर क्या कहा कि अन्य प्रकार से नहीं, व्यवहार से भी असत्य ना कहे। ऐसा नहीं कि निश्चय से तो हम सब जानते हैं कि सत्य यही है, लेकिन व्यवहार से तो हम कह दें ऐसा, तो ऐसी अनीति संभव है नहीं। वो कहते हैं ना कि व्यवहार भी तभी व्यवहार कहलाता है जब निश्चय सत्यार्थ हो। निश्चय यदि आपका सत्य होगा तो ही आपका वो व्यवहार भी सत्य कहलाएगा, निश्चय के बिना व्यवहार भी नहीं होता। तो यहाँ पर इस प्रकार समझना है। तो कहें वह मुनि सत्यवादी है, वही सत्य उत्तम सत्य धर्म के धारक है। कौन से मुनि? जो जिन सूत्र के अनुकूल वचन ही कहते हैं, उनके अनुचार अनुसार ही आचरण आदि क्रियाओं के पालन करने की बात कहते हैं, व्यवहार से भी सत्य ही कहते हैं। इस प्रकार जो सत्य महाव्रत, देखिए आगे शब्द क्या लगाया है, महाव्रत, ऐसे सत्य महाव्रत के धारी महामुनि होते हैं। फिर कैसे अतिचारों से रहित होते हैं, वे अपने इन सत्य महाव्रत में दोष नहीं लगाते, अतिचार रहित होते हैं। जो गृहस्थ होते हैं वो इसका एक देश पालन करते हैं। जब एक देश पालन करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, अणुव्रत। ठीक है ना, एक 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 देश पालन और सकल देश पालन। तो जो एक देश पालन होंगे वो अणुव्रती कहलाएँगे और जो सकल देश पालन करते हैं वो महाव्रती मुनिराज कहलाते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे सत्य महाव्रत की बात कही है कि किस प्रकार के सत्य महाव्रत के धारी महामुनिराज होते हैं।
दस लक्षण धर्मों में पूजाओं के माध्यम से और भी बहुत सारी जगह आपको ये प्रकरण पढ़ने में आएगा। जैसे श्री रत्नकर्ण जी श्रावकाचार्य जी है, धर्म के दस लक्षण हैं। इन सब में इन धर्मों के ऊपर बहुत ही विस्तार रूप से विवेचन किया गया है। देखिए, इसमें हमको ना व्यवहार पक्ष और निश्चय पक्ष दोनों को ही जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि बिना निश्चय के कथन के भी कोई कथन की सार्थकता नहीं है। व्यवहार में तो हमने बहुत सारा समझ लिया, लेकिन निश्चय से ये क्या है वो भी हमें समझना चाहिए, तो हम उस पर भी चर्चा करेंगे। पहले हम सत्य धर्म का सामान्य स्वरूप जो जन सामान्य को जल्दी से समझ में आ जाए उस तरीके से हम अभी यहाँ पर थोड़ा सा कहने का प्रयास करते हैं कि उत्तम सत्य धर्म क्या है। तो अपने सत्य स्वरूप को न समझना, अपनी पहचान इस देह से समझना या कहना असत्य वचन है। देखिए, अभी हम अपने आप को क्या कहते हैं कि मैं कौन, तो मैं शुद्धात्मा, या जो मेरा नाम है, हम अपने नाम से अपने शरीर की पहचान करते हैं। लेकिन क्या ये जो मेरा नाम है इससे मेरी पहचान है? नहीं, यह नाम तो माता-पिता के द्वारा दिया गया है, क्योंकि क्या दुनिया में जितने जीव है वो सभी आत्मा है, शुद्ध आत्मा है। यदि हम सबको शुद्ध आत्मा कहेंगे तो तो बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा कि किसी को समझ में ही नहीं आएगा कि किसकी बात चल रही है, किसको बुलाया जा रहा है। अगर किसी को बुलाना हो, पांच लोग बैठे हैं और बोलेंगे ए शुद्ध आत्मा एक मिनट इधर आना, तो किसी को नहीं समझ में आएगा। इसलिए पर्टिकुलर व्यक्ति की पहचान के लिए नाम रखा गया है। लेकिन नाम होते हुए भी हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो नाम है ये इस शरीर का नाम है, मेरा नाम नहीं है। मेरा नाम तो शुद्ध आत्मा ही है, ऐसा दृढ़ श्रद्धान होना चाहिए। क्या कहा? दृढ़ श्रद्धान। कहने में आपको आएगा, आपको अपना नाम से पहचाने, लेकिन आपकी जो श्रद्धान में होना चाहिए कि मैं शुद्धात्मा हूँ। इस प्रकार यहाँ पर हमने निश्चय से भी समझना है कि निश्चय से मैं हूँ कौन, मेरा नाम क्या है। तो मैं यानी इस देह से भिन्न जीव द्रव्य, किंतु स्वयं को जड़ शरीर के नाम से जानना, देह को अपना मानना, यह क्या है? असत्य वचन है। जहाँ क्षमा, मार्दव, आर्दव, सोच आत्मा का स्वभाव है, वहीं सत्य, संयम, त्याग इन गुणों को प्रकट करने के ये उपाय हैं, है ना। या ऐसा कहें कि ये वो साधन है जिनसे आत्मिक गुणों की अनुभूति होती है। जैन दर्शन में सत्य का अर्थ मात्र ज्यों का त्यों बोलना नाम सत्य नहीं है, बल्कि हित मित प्रिय वचन बोलना सत्य है। हितकारी वचन यानी जिससे जीव मात्र की भलाई हो। कहने का अभिप्राय यह है कि जिन वचनों से यदि किसी जीव का अहित होता हो, उसे दुख पहुंचता हो, तो वो भी असत्य वचन कहलाते हैं।
मित यानी मीठा बोलना, अर्थात कड़वे वचन नहीं बोलना, तीखे कर्कश वचन, गाली, व्यंग परक वचन, पर निंदा, दूसरों की निंदा करने वाले वचन, किसी की चुगली करने वाले, ईर्ष्या वाले वचन, किसी को पीड़ा पहुंचाने वाले वचन, ये सब भी क्या कहलाते हैं? असत्य वचन की ही श्रेणी में आते हैं। फिर है प्रिय वचन। प्रिय वचन यानी जो सुनने में भी अच्छे लगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि किसी को चापलूसी करना, किसी को झूठी तारीफ करना। वो झूठी तारीफ यदि किया तो वो तो असत्य की श्रेणी में ही जाएगा, छल में चला जाएगा। यहाँ पर प्रिय वचन यानी हित में प्रिय वचन बोलना, ऐसे वचन जो सत्य वचन भी हो और सबको प्रिय भी लगे। ऐसा ही एक प्रथमानुयोग का ग्रंथ है अनागार धर्मामृत। उस ग्रंथ के अनुसार जो वचन प्रशस्त, कल्याणकारक तथा सुनने वाले को आह्लाद उत्पन्न करने वाले उपकारी हो, ऐसे वचनों को ही सत्यव्रतियों ने सत्य वचन कहा है। किंतु उस सत्य को सत्य न समझना जो अप्रिय और अहितकर हो, जिन वचनों से जीवों की विराधना हो, हिंसा संभव हो, ऐसे वचन सत्य होते हुए भी असत्य है। जैसे बहुत प्रथमानुयोग की प्रचलित कहानी है राजा वसु की, जो सत्य धर्म के धारक होते थे। सर्वत्र उनकी इस धर्म धर्म के राजा सत्यवादी के नाम से ही वो प्रतिष्ठित थे। उनके एक शब्द झूठ बोलने से उन्हें नरक का पात्र बनना पड़ा। और दूसरी तरफ वो नारद जो सत्य बोलने से स्वर्ग का पात्र बना, तो वो कैसा है? सत्य वचन है। कविवर ध्यानत राय जी की जो पूजन है, बहुत सुंदर पूजन है, उसमें बहुत ही अच्छे से विवेचन सभी धर्मों का किया गया है। तो उसमें भी इस बात को इंगित किया है कि सत्य बोलने से पहले विचार करना अवश्य है कि यदि राजा वसु झूठ बोलने से पहले एक बार विचार करते तो आज वह जीव नरक में नहीं होता। लोक में कहावत भी चलती है ना, जैसे जो पूजन में आया है कि ऊंचे सिंहासन बैठी वसु नृप धर्म का भूपति भया, वसु झूठ से ती नरक पहुंचा सुरग में नारद भया। बोलना एक सुंदर कला है, परंतु मौन रहना उससे भी श्रेष्ठ कला है। ऐसे वचनों को समझे बिना जीव का कल्याण संभव नहीं है। सत्यवादी ही सर्वत्र प्रतिष्ठा उसकी फैलती है, कीर्ति फैलती है, वही सुखी होता है। नम्रता और प्रिय संभाषण ही मनुष्य का आभूषण है। देखिए, वाणी से ही पहचान होती है कि ये सामने वाला जीव मूर्ख है या विद्वान। तो जो कार्य एक हथियार नहीं कर सकता वो एकमात्र वाणी कर सकती है। वाणी मनुष्य को घायल भी कर सकती है और मरहम भी लगा सकती है। जैसे एकमात्र वचनों वचनों पे ही यदि हमने अंकुश लगाया होता तो आज महाभारत नहीं खड़ी होती।
असत्य वचन बोलने से अपयश, अरति, कलह, बैर, वध, बंधन, मरण, जिह्वा छेद, व्रत, शील, संयम आदि सभी गुणों का नाश होता है और नरकादिक दुर्गतियों में गमन होता है। घोर पाप का आश्रय आदि हजारों दोष प्रकट होते हैं, जबकि सत्य वचन दया धर्म का मूल है। सत्य धर्म संसार सागर से पार उतरने में जहाज के समान है। सत्यवादी की देवता भी सहायता करते हैं। अणुव्रत और महाव्रत भी सत्यव्रती के ही सम्यक होते हैं और निर्वाण की प्राप्ति भी सत्यवादी को ही होती है। इसीलिए हे आत्मन, सत्य धर्म को धारण करो। लोभ और भय के कारण है असत्य वचन। उत्तम सत्य वचन मुख बोले, सो प्राणी संसार न डोले। यानी कि हम सभी के जीवन में सत्य धर्म प्रकट होवे, ऐसी मंगल भावना है। कठिन वचन मति बोल, पर निंदा अरु झूठ तज, साच सवाहर खोल, सतवादी जग में सुखी। उत्तम सत्य वचन व्रत पालीजे, पर विश्वास घात नहीं कीजे। साचे झूठे मानुष देखो, आपन पूत सपासन पेखो। पेखो तिहायत पुरुष साचे, को दरब सब दीजिए। मुनिराज श्रावक की प्रतिष्ठा, साच गुण लख लीजिए। ओम ह्रीं श्रीं उत्तम सत्य धर्मांगाय नमः। चलिए अभी हम यहाँ से आज रत्न कणिका में क्या प्रसारित हुआ है उत्तम सत्य धर्म के बारे में, इस पर चिंतन करते हैं। तो आ, इसमें लिखा है कि सत्य बोलना यह कोई धर्म नहीं है, सत्य भाषा ये तो जड़ की है, और सत्य बोलने में जो विकल्प उठते हैं वह शुभ पुण्य रूप राग है। सत्य धर्म राग से रहित स्वयं का जिन जिन स्वरूप है। वीतरागता स्वरूप सत्य है। इसके आश्रय से वीतरागता रूप परिणमना यानी कि सत्य स्वभाव पने परिणमना वह सत्य धर्म है। इसके लिए आहार आदि बना हो तो उसे ले ले तो कहे अभी इस काल में ऐसा भी होता है, ऐसा झूठ ना बोले। बिल्कुल वीतराग मार्ग से कम ज़्यादा या विपरीत ना कहें। पालन करने में स्वयं असमर्थ हो तो भी अन्य प्रकार से ना कहे। व्यवहार से भी सत्य जिन वचन प्रमाण बोले।
और अंतर में वीतरागता की परिणति जागी हो, ये वीतरागी परिणति को यहाँ सत्य धर्म कहने में आता है। इस प्रकार ये दक्ष लक्षण पर्व पर पूज्य गुरुदेव श्री के प्रवचनांश के आधार से ये रत्नकणिका ली गई है। देखिए, एक और मुझे छोटी सी कहानी याद आ रही है, जो एक बार एक मुनिराज जंगल में ध्यानस्थ थे और उधर से एक गाय जो एकदम व्यग्र होके व्याकुल होकर भाग कर जा रही थी। कई शास्त्रों में हिरण का भी उदाहरण आता है, मतलब जो भी जानवर उधर से निकल रहा है और उसके पीछे एक शिकारी आता है और वह मुनिराज से पूछता है कि आपने यहाँ से हिरण को जाते हुए देखा? तो मुनिराज ने एक्चुअली तो देखा था ना उसको जाते हुए, लेकिन वे समझ जाते हैं कि यदि उन्होंने सत्य कह दिया कि हाँ मैंने देखा और हिरण इधर गया, तो शिकारी क्या करेगा, उसके पीछे जाके उसको मार देगा, तो उससे वो जीव की हिंसा होगी। तो इस प्रकार सत्य वचन कहा हुआ, सत्य वचन भी झूठ कहलाएगा, क्योंकि किसी का उससे अहित हुआ, किसी के प्राण चले गए। तो उस समय क्या होगा, अगर हम, अगर मुनिराज बोलते कि हाँ मैंने देखा, तो भी वो असत्य होता, और नहीं कहते कि मैंने नहीं देखा तो भी क्या होता, असत्य वचन होता। तो ऐसे समय महामुनिराज क्या करते हैं, मौन धारण कर लेते हैं कि कुछ नहीं कहना, क्योंकि देखिए जिसने देखा वो बोल नहीं सकता और जो बोल सकता है वो देखता नहीं है। तो यहाँ पर तो कितनी अच्छी हमारा स्यादवाद, अनेकांत धर्म इतना अच्छे सिद्धांत हैं कि कहीं पर भी आपको विरोध की विरोध नहीं होगा। तो इस प्रकार से सत्य वचन भी सोच समझ कर बोले जाते हैं, जैसे अभी हमने बताया कि हित मित प्रिय वचन वही सत्य वचन है। देखिए, आगम में दो प्रकार के कथन है, निश्चय से और व्यवहार से। यदि हम शुद्ध निश्चय नय से देखें तो मेरा आत्मा बोलता ही नहीं है। आत्मा का कार्य क्या है? मात्र जानना। क्या कहा? मात्र जानना, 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 इसके अलावा और कोई कार्य ही नहीं है। तो पहले मैंने अपने आप में स्थापना किसकी करनी है कि मैं कौन हूँ? मैं जीव द्रव्य हूँ। और जीव द्रव्य क्या करता है? मात्र जानता और देखता है, बस मात्र जानता है, उसको कोई विशेष जानता देखता नहीं है। उसका जब स्वभाव कुछ करना है ही नहीं, जब बोलने की क्रिया ही नहीं है उसमें, तो फिर उसको सत्य वचन बोलना या असत्य वचन बोलने का तो कोई प्रश्न ही नहीं हुआ। जब मेरे जीव द्रव्य में बोलने की क्रिया ही नहीं है तो सत्य और असत्य वचन का यहाँ पर कोई प्रश्न नहीं है। तो यहाँ हमें क्या समझना है कि द्रव्य पर्याय में नहीं जाता और पर्याय द्रव्य में नहीं जाती, यह तो क्या है, सिद्धांत है। तो फिर उसमें बोलने की क्रिया कैसे हुई? जब एक द्रव्य उसकी पर्याय में ही नहीं जाता तो बोलना क्या है? ये भी एक पर्याय है। और किसकी है? ये पुद्गल की पर्याय है, ये जीव द्रव्य की पर्याय भी नहीं है। जीव द्रव्य की पर्याय तो एकमात्र जानना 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 रूप जो पर्याय हो रही ना, वही जीव द्रव्य की पर्याय। तो ये तो पुद्गल द्रव्य की पर्याय है।
बोलना, और मैं जीव द्रव्य, तो दोनों का तो वैसे भी कोई मेल ही नहीं है, क्योंकि एक द्रव्य दूसरे द्रव्य रूप होता नहीं है, ये एक सिद्धांत है। दोनों द्रव्य हमेशा अपने अपने स्वभाव में ही रहते हैं, एक दूसरे में हस्तक्षेप भी नहीं करते। तो जब मैं जीव द्रव्य हूँ और बोलने की क्रिया पुद्गल द्रव्य की, तो दोनों एक दूसरे में हस्तक्षेप कैसे करेंगे? तो दोनों में तो अत्यंता भाव है, है ना। तो यहाँ पर बोलने की क्रिया मेरी है ही नहीं है। हमें यहाँ पर क्या करना है, श्रद्धा में क्या लाना है कि ये जो बोलने की क्रिया है ये मेरी है ही नहीं है। तो सत्य वचन या असत्य वचन मेरे वचन ही नहीं है, मैं वाणी का अकर्ता हूँ, है ना, मैं वाणी का अकर्ता हूँ। ये जो वचन वर्गणा निकल रही है ये तो पुद्गल की पर्याय और पुद्गल के आश्रय से निकल रही है, मेरे स्वभाव में बोलने का कार्य ही नहीं है। इस प्रकार हमें अंदर श्रद्धान में यह लाना है, क्योंकि अगर हमने वाणी का कर्ता स्वयं को मान लिया ना, तो सारे समय हमें अपने कर्ता बनना बनना पड़ेगा। किसका? पुद्गल का, पुद्गल के कार्यों का, क्योंकि पुद्गल के कार्य है बोलना और उसके कार्य का कर्ता हमेशा बना रहना पड़ेगा। तो हमें ऐसा अगर निमित्त नहीं बनना है तो हमें यहाँ पर सच्चा श्रद्धान क्या रखना है कि ये जो बोलने की क्रिया है मैं उसको भी मात्र जानने वाला हूँ, मात्र जानने वाला, मैं उस क्रिया उस बोलने का कर्ता नहीं हूँ, असत्य वचन बोलने का मैं करता नहीं हूँ, मात्र जानने वाला हूँ। ऐसा स्वयं को मात्र जानने देखने वाला ज्ञाता दृष्टा ही श्रद्धान में लाना है, उसी का ज्ञान करना है और उसी की अनुभूति भी करना है। तो इसी प्रकार इसी प्रकार अपनी चिंतन धारा को बढ़ाते रहिए। अभी हमारा इस कक्षा का समय पूर्ण हुआ। अगली कक्षा में हम फिर से नई विषय के साथ चर्चा करेंगे। तब तक आप अपनी चिंतन धारा को ऐसे ही बढ़ाएं, शीघ्र सम्यक दर्शन की प्राप्ति करें। इसी भावना के साथ सभी को सादर जय जिनेंद्र।